आ रहे हैं। अब इसमें मेरी ज़िम्मेदारी एंबुलेंस नहीं है यहाँ पे। मेरी ज़िम्मेदारी है इसमें। सरकार को फ़ोन करो। और ऐसे आप बात करने वाले होते कौन है मुझसे?
मैडम आपकी ड्यूटी है ना यहाँ पे ड्यूटी करना।
हाँ तो ड्यूटी क्या मैं यहाँ पे चौबीस घंटे नहीं बैठ सकती, समझ आई आपको?
बारह घंटे ड्यूटी है बारह घंटे रहोगे ना यहाँ पे?
तुम होते कौन हो मुझे मेरी ड्यूटी समझाने वाले?
जय हिंद मित्रों। तो शुरू करते हैं इस नए अपडेट से। बड़ा ही दुखद एक वाकया हुआ है। Uttarakhand की एक राजधानी तो देहरादून है, जिसे एक टेम्पररी या जिसे अस्थायी राजधानी कहा जा सकता है, और एक राजधानी जिसके लिए Uttarakhand में बहुत बड़ी लड़ाई चल रही है, उस राजधानी का नाम Gairsain है। एक वाकया हुआ, जिस वाक्य की मैं बात कर रहा हूँ, जो दुखद वाकया हुआ, उसमें Gairsain आते हुए दो युवक बाइक सवार एक ट्रक के साथ टक्कर की वजह से बुरी तरह जख्मी हो जाते हैं। पीछे बैठा हुआ युवक ट्रक के नीचे आ जाता है और उसकी टांग और कूल्हे यानी कि उसके हिप्स के ऊपर से ट्रक का टायर निकल जाता है, उसके कूल्हे को तोड़ता हुआ, उसकी टांग को तोड़ता हुआ। मामला तो दुखद है, लेकिन इससे ज्यादा दुख की बात यह है कि जब इन्हें सामुदायिक केंद्र में ले जाया जाता है, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में ले जाया जाता है, ये सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र वही है जो Uttarakhand की सरकार ने Uttarakhand की जनता को धोखा देकर, मैं इसे धोखा इसलिए कहूंगा क्योंकि ये केवल रेफर सेंटर बन चुके हैं, ये केवल रेफरेंसेस के लिए काम आ रहे हैं। यहाँ पर बैठे हुए डॉक्टर ना तो मरीज को देखते हैं, ना देखना चाहते हैं, केवल एक पर्चा निकालकर रेफर कर देते हैं उसे आगे किसी बड़े हॉस्पिटल के लिए। जब हम बात कर रहे हैं रेफर होने वाले हॉस्पिटल्स की, तो ये हॉस्पिटल्स इतने इतने दूर हैं कि इन हॉस्पिटल्स में पहुंचने के लिए कभी-कभी मरीज को एक गाड़ी से दूसरी गाड़ी और दूसरी गाड़ी से तीसरी गाड़ी में जाना पड़ता है। 108 एम्बुलेंसेस का ये रेफर सेंटर प्रयोग करते हैं। लेकिन दोस्तों, ये जानना जरूरी है कि क्या हो रहा है इन रेफरेंस सेंटर्स की आड़ में। तो होता कुछ यूं है कि जब ये दो व्यक्ति, जो जख्मी व्यक्ति और इनमें से एक व्यक्ति जिसकी टांग और कूल्हे के ऊपर से ट्रक चला गया है, उससे आनन फानन में वहां पर राउंड्स पे निकले पुलिसकर्मियों ने उन्हें उठाया और जिस समय ये घटना हुई उस समय वहां के थानाध्यक्ष सुभाष जखमोला राउंड पर थे और उन्होंने तुरंत इन्हें, इन दोनों को अस्पताल पहुंचाया। लेकिन अस्पताल में वही कहानी, ना वहाँ पर किसी डॉक्टर का होना, ना वहाँ पर किसी दवा का होना, यहाँ तक कि ब्लड टेस्ट, एक ब्लड टेस्ट जैसी जो ज़रूरी और एक बहुत छोटी जो प्रक्रिया है, वह भी लोगों को मुहैया नहीं कराई जाती। अब ऐसे में ये मरीज़ रेफर तो कर दिए गए आगे के बड़े हॉस्पिटलों में, लेकिन अहम बात तब आई जब इन लोगों को जब रेफर किया गया तो उस पर, उस दस्तावेज़ पर जो हस्ताक्षर होने थे, वो जिन मोहतरमा के होने थे, जिन डॉक्टर साहिबा के होने थे, वे डॉक्टर साहिबा कहीं देखने के लिए नहीं थी। जब डॉक्टर साहिबा को लोगों ने और लोगों के जनप्रतिनिधि ने फ़ोन करके हॉस्पिटल में बुलाया कि आपकी आवश्यकता है कम से कम मरीज़ को देख लें, या आपकी आवश्यकता है इन दस्तावेजों पर हस्ताक्षर के लिए, तो डॉक्टर साहिबा का गुस्सा फूट पड़ा। डॉक्टर साहिबा का गुस्सा सातवें आसमान पर था। उन्होंने वहाँ सारे लोगों को झाड़ लगाई और वहाँ पर बैठे हुए लोगों से पूछा कि तुम होते कौन हो मुझे फ़ोन करने वाले, और अगर तुम्हें इतनी परेशानी है तो जाकर अपनी सरकार से बात करो। डॉक्टर साहिबा को वो बताते हैं कि हम लोग कौन हैं, कौन है हम लोग जो पूछ रहे हैं उनसे सवाल, कौन है हम लोग जो उन्हें उनकी ड्यूटी याद दिला रहे हैं। डॉक्टर साहिबा, जिन कॉलेजों में आप पढ़ी हैं और उन कॉलेजों की जो नींव रखी गई है, उन कॉलेजों में नींव रखने के बाद जो टैक्सेशन रिबेट्स दी जाती है ना, वो इन्हीं लोगों के काम करे हुए पैसे के टैक्सेस हैं। जिस जगह पर आप काम कर रही हैं, जिस जगह की आप सैलरी उठाकर अपने घर में बैठी हैं, सास बहू का सीरियल देख रही हैं या अपने घर में बैठकर आराम फरमा रही हैं, जिस समय वहाँ पर बैठे लोगों को आपकी ज़रूरत है, ये इन्हीं लोगों के पैसे हैं। जिस जगह पर लोगों ने अपने प्राणों को आपके हाथों में समर्पित कर दिया है ना, उस जगह पर बैठे रहने की, उस जगह पर काम करने की ड्यूटी आपकी है। यदि आप कहते हैं कि आप अकेली ही वहाँ पर डॉक्टर हैं, तो आप ही का फ़र्ज़ बनता है सरकार से या अपने एडमिनिस्ट्रेशन से इस बात की गुहार लगाने की। आपने कितने लेटर्स जो है सरकार को दिए हैं, और अगर आपने सरकार को ऐसे लेटर्स दिए हैं तो क्यों नहीं आप वहाँ के प्रतिनिधियों से, क्यों नहीं आप वहाँ के गाँव के लोगों से मिले, क्यों नहीं आपने उन लोगों के साथ इस बात को डिस्कस किया? आखिर आप भी तो समाज का हिस्सा हैं, लेकिन आपके सर में तो अफसरशाही का भूत सवार है।
बात दोस्तों यहीं खत्म नहीं होती है। इन सब के बाद जब डॉक्टर साहिबा को यह लगा कि उनकी गलती है और उस गलती को छुपाने के लिए एक एक सेल्फ एस्टीम और एक झूठी प्राइड जो लोगों के अंदर होती है, जब वो आहत हुई डॉक्टर साहिबा की तो उन्होंने पुलिस के सामने एक एफआईआर करी गैरसैंण के उस जनप्रतिनिधि के खिलाफ जो उन दोनों लड़कों को बचाना चाहता था, जो ये चाहता था कि इन दोनों बच्चों को इलाज समय पर मिले, जो ये चाहता था कि डॉक्टर साहिबा केवल अपनी ड्यूटी वैसी ही निभाएँ जिसके लिए वे वहाँ पर आई थी। लेकिन आज उसी काम के लिए, जिस काम के लिए उस जनप्रतिनिधि को चुना गया था, उस काम को करते हुए उस जनप्रतिनिधि को उठाकर सलाखों के पीछे धकेल दिया गया है। अभी भी उस पूरे इलाके में लोगों के अंदर रोष है। और ये एकमात्र बात नहीं है, ये गैरसैंण में पहला कोई इंसिडेंस नहीं हुआ है। इससे पहले भी एक गर्भवती महिला को डॉक्टर ने देखा और कहा कि बच्चा उल्टा पैदा होने वाला है, इसीलिए यहाँ पर हम इसके लिए इसकी कोई ज़िम्मेदारी नहीं ले सकते, इसीलिए इनको रेफर कर दिया गया दूसरे हॉस्पिटल में। आपको जान दुख भी होगा, दुख हमारे दर्द पर कि चौदह किलोमीटर दूर जब उन लेडी को ले जाया जा रहा था, जब उस गर्भवती महिला को ले जाया गया था, तो ठीक चौदह किलोमीटर मीटर दूर ही प्रसव हो गया। भगवान की दया से जच्चा और बच्चा दोनों हिफाजत से हैं। लेकिन अब मैं क्या मज़ाक लगा रखा है यार, शब्द कम पड़ते हैं, शब्द सही में कम पड़ते हैं। डॉक्टर साहिबा अपने घमंड को नीचे करिए और सरकार जो धोखा आप लोगों को दे रहे हैं, ये किस बात का धोखा आप दे रहे हैं? क्या चाहते हैं आप कि हल्के हल्के Uttarakhand के पहाड़ों में बसे सभी लोग मर जाएँ, समाप्त हो जाएँ, या उनकी जिह्वा में बसी हुई ताकत खत्म हो जाए, जिसके बाद आप पूरा पहाड़ उठाकर किसी भी ऐरे गहरे नत्थू खैरे को बेच दे, धंधेबाजों को बेच दे, विदेशियों को बेच दे? क्या चाहते हैं आप कि यहाँ पर रह रहे वो उत्तराखंडी जो हर घर से या तो टीचर्स या तो फौजी देते हैं, उनका अस्तित्व खत्म हो जाए?
कौन सी रणनीति बना रहे हैं आप? अब तो आप लोगों के घरों में वोट मांगने तक नहीं जाते। कम से कम लोगों के साथ करी हुई बातें, उनको दिया हुआ अपना वचन तो निभाएँ। स्वास्थ्य के मामले पे लोगों के साथ धोखा ना करें। डॉक्टर साहिबा का नाम मैं शायद इसमें बताना भूल गया था, तो डॉक्टर साहिबा का नाम है डॉक्टर सौम्या राठौर। डॉक्टर सौम्या राठौर वैसे Uttarakhand से नहीं है, तो ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि Uttarakhand में इन पर्वतीय इलाकों में डॉक्टर्स आने से वैसे भी कतराते हैं, और इतने सालों में कोई भी सरकार इतनी सक्षम, इतनी अच्छी नहीं हो पाई है कि डॉक्टर्स के लिए वहाँ पर ऐसी परिस्थितियाँ बनाए जिससे कि वे लोगों की सेवा की ओर ध्यान दें। डॉक्टर्स तो केवल वहाँ पर अपनी जेब भरने जा रहे हैं। ये सभी डॉक्टरों की बात नहीं है। कई डॉक्टर्स, जैसे सतपुली में कुछ डॉक्टर्स या पाटीसैंण में कुछ डॉक्टर्स अपनी जेब से खर्चा करके लोगों को दवाएँ दे रहे हैं। लेकिन ये स्थिति क्यों आ रही है? क्यों हॉस्पिटल्स में दवाएँ नहीं है? क्यों हॉस्पिटल्स में एक्सरेज नहीं है, अल्ट्रासाउंड की मशीन्स नहीं है? आखिर हम कौन से सन में रह रहे हैं? कौन से वर्ष में हम लोग हैं? दुख की बात है कि एक डॉक्टर एक पेशेंट को केवल इसलिए देखने से मना कर देता है या दूसरे हॉस्पिटल में रेफर कर देता है सिर्फ इस बात के लिए कि आपका बच्चा उल्टा है, और वो बच्चा 108 एंबुलेंस में 14 किलोमीटर दूर पैदा हो जाता है। इसी सामुदायिक केंद्र की तीसरी बात मैं आपको बताऊँ तो एक व्यक्ति अपनी बिटिया को, जिनको इमरजेंसी कंडीशन में दवा दारू की जरूरत थी, लेके गए सामुदायिक केंद्र में, तो वहाँ पर परिस्थितियाँ कुछ ऐसी थी कि वहाँ पर बैठा व्यक्ति शराब के नशे में था। जी हाँ, शराब के नशे में था इस सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में बैठा व्यक्ति। अगर इन सारी स्थितियों में, इन सारी परिस्थितियों में आपको केवल एक ऐसा ही व्यक्ति बैठाना है जिसको हस्ताक्षर मात्र करने हैं रेफर करने के लिए दूसरे सेंटर्स में, तो आप बारहवीं पास व्यक्ति बैठाइए।
इन डॉक्टरों से कम पैसे लेंगे, इन डॉक्टरों से, डॉक्टर सौम्या जैसे डॉक्टरों से कम पैसे में आपको अच्छे बारहवीं पास लड़के मिल जाएँगे या लड़कियाँ मिल जाएँगी जिनका काम केवल हस्ताक्षर करना होगा। आज हमारे बच्चे, आज हमारा समाज वहाँ पर केवल इसीलिए खड़ा है कि डॉक्टर आएँगे तो हस्ताक्षर होंगे तो गाड़ी हिलेगी तो ये व्यक्ति की जान बचने की स्थिति पैदा होगी। अफसरशाही का इससे बड़ा नमूना आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। जाते जाते मैं आपको वो वीडियो दिखाना चाहूँगा किस तरह, किस अभद्रता से ये महिला गाँव वालों के साथ बात कर रही है। मैं फिर आप लोगों से ये दरखास्त करूँगा, मेरी आप लोगों से प्रार्थना है कि जागें, साथ आए उस समाज के जिस समाज का आप हिस्सा हैं, और कम से कम ऐसे लोगों को इनकी ड्यूटी से या तो बाहर करें और या इन्हें सबक सिखाएँ। बहुत से अच्छे डॉक्टर्स हैं जो यहाँ सेवा करने के लिए तैयार होंगे या उन्हें प्रार्थना करके तैयार कर लिया जाएगा। समाज उनका पूरा ध्यान रखेगा, उनके साथ खड़ा होगा। लेकिन ऐसे डॉक्टर जो सिंडिकेट बनाकर गाँव वालों के विरुद्ध साजिश करते हैं, गाँव वालों को जेल में डलवाते हैं, गाँव वालों के ऊपर ही झूठे मुकदमे दर्ज कराते हैं और गाँव वालों को ही गुंडा बताकर उनके खिलाफ षड्यंत्रबाजी करते हैं, उनका अहित करते हैं। ऐसे लोगों से सावधान होना जरूरी है। तो देखिए ये वीडियो, देखिए ये अभद्रता।
आ रहे हैं। अब इसमें मेरी ज़िम्मेदारी है, एंबुलेंस नहीं है यहाँ पे। मेरी ज़िम्मेदारी है इसमें, सरकार को फ़ोन करो। और ऐसे आप बात करने वाले होते कौन है मुझसे?
मैडम आपकी ड्यूटी है ना यहाँ पे ड्यूटी करना।
हाँ तो ड्यूटी क्या मैं यहाँ पूरे चौबीस घंटे नहीं बैठ सकती, समझ आई आपको?
बारह घंटे ड्यूटी है, बारह घंटे रहोगे ना यहाँ पे?
तुम होते कौन हो मुझे मेरी ड्यूटी समझाने वाले?
मैं समझाने वाला होता हूँ, हम पब्लिक हूँ मैं, ठीक है ना? आप बारह घंटे यहाँ पे रहो ना, बारह घंटे रहो आप यहाँ पे, बकवास कर रहे हो, बारह घंटे रहो आप यहाँ पे। बकवास कर रही हो।
जनता का काम है ड्यूटी।
आप बारह घंटे जब आपकी ड्यूटी है यहाँ पे रहो ना।
यार एसडीएम को फ़ोन करो यहाँ पे।
आपको तनख्वाह किस चीज की मिलती है? उसी चीज की मिलती है।
ऐसा होता है डॉक्टर,
आपको तनख्वाह किस चीज की मिलती है तनख्वाह?
ऐसा होता है डॉक्टर?
आप बताओ ना आपको किस।